ji yaar Nai Banona Goriye।
दोस्तों आज के इस वीडियो में आपका भाई बिल्कुल न्यू सॉन्ग के साथ स्टेटस एडिट करना सिखाने वाला है। ये गाना अभी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, मुझे आपको बिल्कुल भी बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपना स्टेटस वीडियो एडिट करना चाहते हैं इस सॉन्ग के साथ जो कि डीजे रिमैक्स सॉन्ग है, तो कैसे क्या एडिट करेंगे आपका भाई बिल्कुल कंप्लीट सिखाएगा। और इस स्टेटस को एडिटिंग करने के लिए आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा, तभी आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। स्टेटस वीडियो एडिट करने के लिए मैंने दो प्रोजेक्ट का यूज किया, जो कि एक सॉन्ग Beat Mark का है, दूसरा आपको Shake Effect का मिलेगा। तो आपको इनको क्लिक करके इंपोर्ट कर लेना है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक आर्टिकल ओपन हो जाएगा। उसके नीचे स्क्रॉल करने पर डाउनलोड का बटन मिलेगा, उस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद आपको सामने क्लिक टू डाउनलोड का बटन आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने दूसरा पेज ओपन होगा, जहां पर आपको सारे बटन मिल जाएंगे। आप यहां पर अपने मोबाइल फ़ोन में alight motion एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आपको ओपन कर लेना है। इसके लेटेस्ट वर्जन का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डाउनलोड कर लेना। यहाँ पर आपको प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, आपको उन प्रोजेक्ट को क्लिक करके इंपोर्ट करना होगा, तभी आपके प्रोजेक्ट यहाँ पर आपके alight motion में दिखाई देंगे, अन्यथा वो नहीं दिखाई देंगे। कैसे इंपोर्ट करना है वीडियो भी मैंने बना रखी है, अगर आपको पता नहीं है तो। आपको सॉन्ग बीट का जो प्रोजेक्ट है इसको आपको ओपन करना है, जो कि कुछ इस तरीके से ओपन आपके सामने हो जाएगा। सारा स्टेप वीडियो में देखेंगे तभी समझ में आएगा। सबसे फर्स्ट में रहना है, प्लस पे क्लिक करना है, ये वाली शेप ले लेनी है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है और आपको फिल कंप्रेशन एरिया पर टैप कर देना है। ये जो रेक्टेंगल आपने ऐड किया इसकी साइज को आपको जहाँ तक आपकी लिरिक्स है वहाँ तक रखने को, तो लिरिक्स हमारी यहाँ तक है, यहाँ पर आप आएंगे, सबसे ऊपर जो रेक्टेंगल है इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब आपको कलर एंड फिल पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन है, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो ब्लैक बॉक्स है इस पर आपको क्लिक करना है, इसमें आपको व्हाइट कलर को लेना है और इधर जो बॉक्स है इसमें आपको क्लिक करना है, इधर आपको ये वाला कलर ले लेना है। अब आपको क्या करना है, व्हाइट कलर को बिल्कुल बीच में लेके आएंगे इस तरीके से, और यहाँ पर जो यहाँ पर बीच वाला ऑप्शन है इस पर आपको जस्ट क्लिक कर देना है। इस तरीके से यहाँ पर कलर आ जाएगा। यहाँ पर जो ये वाला कलर हमने डाला है पीला वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन है, आपको बीच में क्लिक करना है और इसको थोड़ा सा डार्क कर देना है इस तरीके से। आपके पास उसके बाद आपका काम हो जाएगा। आपको क्या करना है, इस रेक्टेंगल को उठाकर आपको लिरिक्स के नीचे आपको लेना है इस तरीके से।
जो लायरिक्स आने वाली वो मैंने पहले से ही कंप्लीट डाल रखी। यहाँ पर आपको दो फॉन्ट को डाउनलोड कर लेना है और उनको यहाँ पर आपको ऐड कर लेना है। यहाँ पर वो फॉन्ट जब तक आप डाउनलोड नहीं करेंगे तो आपसे मिसलीडिंग बताएंगे। तो आपको क्या करना है, लायरिक्स पे क्लिक करना है, एडिट टेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसमें आपको ये वाला फॉन्ट लेना होगा, तो आपको व्यू ऑल फॉन्ट पे क्लिक करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, नीचे आपको इंपोर्ट फॉन्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको उन दोनों फॉन्ट को डाउनलोड कर लेना है। उनके बाद उनको दोनों फॉन्ट को सिलेक्ट करके आपको alight motion में इंपोर्ट कर देना है। ओके, उसके बाद उनको आपको स्टेप बाय स्टेप दोनों जो है अलग अलग फॉन्ट को आपको सिलेक्ट कर लेना है और आपको नीचे वाले लायरिक्स में आपको ये वाला फॉन्ट ले लेना है, जो कि मैं आपको दोनों फॉन्ट दे दूंगा, आप इन दोनों को डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर आ जाना है सिंपल से 5:28 पर प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है, फोटो को आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप ऐड करना होगा। फोटो को आप सिलेक्ट करेंगे, थ्री लाइन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर फिल कंप्रेशन एरिया पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करके अगले वाली बीट पे जाना है, यहाँ से ज़्यादा फोटो को हटा देंगे, फोटो पर क्लिक करके आगे आ जाएंगे। वापस प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है, दूसरे फोटो को सिलेक्ट करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है और आपको फिल कंप्रेशन एरिया पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करके अगले वाली बीट पे जाना है, यहाँ से ज़्यादा फोटो को हटा देंगे, फोटो पर क्लिक करके आगे आ जाएंगे, प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है, वापस फोटो को सिलेक्ट करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, फिल कंप्रेशन एरिया कर देंगे। अगले वाली बीट पे जाएंगे, ज़्यादा फोटो को हटा देंगे। मतलब सेम इसी तरीके से आपको सारे फोटो को बिल्कुल कंप्लीटली ऐड करना होगा। हर फोटो की साइज आपको बीट के हिसाब से रखनी होगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सारे फोटो को बिल्कुल कंप्लीटली ऐड कर देता हूँ और हर फोटो की जो साइज है वो मैं आपको बीट के हिसाब से रख लेता हूँ। तो इसी तरीके से सेम आपको क्या करना है, सारे लास्ट तक आपको फोटो को ऐड कर देना है। आपको यहाँ तक फोटो को ऐड कर देना, जहाँ तक हमने यहाँ पर बीट लगा रखी है ना, यहाँ तक आपको सारे कंप्लीट फोटो को ऐड कर देना है 19 तक, 19:26 तक, ठीक है। यहाँ पर आपको फोटो को ऐड कर देना। ओके, वेट में यहाँ पर सारे फोटो को ऐड कर देता हूँ। उसके बाद आपको बताता हूँ कि आगे आपको करना क्या है। सो फाइनली यहाँ पर मैंने कंप्लीट फोटो को ऐड कर दिया है। फोटो यहाँ पर आपके कंप्लीट ऐड हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से आप बाहर आ जाएंगे, ओपन करेंगे दूसरे प्रोजेक्ट को जो कि मैं आपको दे दूंगा Shake Effect वाला। यहाँ पर आपको फर्स्ट में तीन लाइनें मिलेगी, इन तीनों को आपको इस तरह से सिलेक्ट करना है, 1 2 3 तीनों को सिलेक्ट करना है। बीच में यहाँ पर क्लिक करना है और कॉपी थ्री लेयर करके ऊपर से बाहर आ जाएंगे। बीट के प्रोजेक्ट को ओपन करना है, बिल्कुल लास्ट में चले जाना है। यहाँ पर आपको 19:26 पर आपको आ जाना है और आपको बीच में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पेस्ट थ्री लेयर पे आपको क्लिक देना है। थ्री लेयर यहाँ पर इस तरीके से पेस्ट हो जाएगी। इसमें आपको एक फोटो को चेंज करना होगा जो कि मैं आपको बता दूंगा। वापस आप ऊपर से क्लिक करके बाहर आएंगे, ओपन करेंगे Shake Effect के प्रोजेक्ट को। यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपके सामने तीन लाइनें मिल जाएगी आपको। सबसे पहली वाली जो लाइन है ये वाली, इस पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, कॉपी इफेक्ट करना है और उसके बाद आपको बाहर आ जाना है। ओपन करना है, यहाँ पर आपको सॉन्ग बीट के प्रोजेक्ट को नीचे स्क्रॉल करना है, लायरिक्स लाइन पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, आपको पेस्ट पे कर देना। जितने भी लायरिक्स हमने डाल रखी है ना, उन टोटल लिरिक्स पर आपको स्टेप बाय स्टेप इसी इफेक्ट को आपको डाल देना। जितने भी मतलब दो दो लाइनें हमने डाल रखी है सेम लिरिक्स की अलग अलग फॉन्ट में, तो सारी जो लिरिक्स उसमें आपको सेम इसी इफेक्ट को आपको पेस्ट कर देना है, ठीक है। आपको स्टेप बाय स्टेप पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद वापस बाहर आएंगे, ओपन करेंगे Shake Effect के प्रोजेक्ट को। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको दो ग्रुप मिलेंगे रेड में, तो इन दोनों को आप सेलेक्ट करना है। इन दोनों सॉरी बंद हो गए, इन दोनों को दबा कर रखेंगे, दोनों सेलेक्ट हो जाएंगे। आपको यहाँ पर बीच में क्लिक करना है और यहाँ से कॉपी टू लेयर करके ऊपर से बाहर आएंगे। सॉन्ग बीट के प्रोजेक्ट को वापस से ओपन करना है, सबसे फर्स्ट में रहना है। बीच में क्लिक करके आपको यहाँ पर पेस्ट टू लेयर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोनों लेयर यहाँ पर पेस्ट हो जाएगी, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगले वाले बीट पे जाना है, वापस बीच में क्लिक करके आपको पेस्ट टू लेयर करना है। अब इन दोनों की जो साइज है वो आपको यहाँ तक रखनी होगी। इसके लिए आपको ऊपर वाली लाइन पर क्लिक करना है, फर्स्ट वाली पर स्पीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर क्लिक देना है। दूसरी लाइन पर क्लिक करना है, स्पीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर क्लिक देना है। वापस आपको बीच में क्लिक करके पेस्ट टू लेयर पर क्लिक करना है और साइज यहाँ तक रखने के लिए यहाँ पर जाएंगे, ऊपर वाली लाइन पर क्लिक करना है, स्पीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर क्लिक देना है। दूसरी लाइन पर क्लिक करना है, स्पीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर क्लिक देना है। वापस बीच में क्लिक करके आपको पेस्ट टू लेयर कर देना है। अगले वाले बीट पर जाना है, वापस आपको जहाँ तक लिरिक्स आपको स्टेप बाय स्टेप इन जो लाइनें हैं उनको आपको पेस्ट कर देना है। लास्ट आपको एक जगह पर और आपको इस तरह से आपको लाइनों को पेस्ट कर देना है और आपको साइज बीट के हिसाब से बरोबर मैच करा लेनी है। अगर ज़्यादा है तो हटा देंगे। उसके बाद इस तरह से आपकी जो लिरिक्स है वो यहाँ पर गजब तरीके से आ जाएगी। अब फोटो के अंदर इफेक्ट को ऐड करने के लिए आप बाहर आएंगे, ओपन करेंगे Shake Effect के प्रोजेक्ट को। अब आपको यहाँ पर एक और दो फोटो मिल जाएंगे। पहले वाले जो फोटो है इस पर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पर बीच में क्लिक करना है, यहाँ से कॉपी लेयर कर लेना है। ओके, कॉपी लेयर करना है फोटो को। उसके बाद बाहर आना है, ओपन करना है सॉन्ग बीट के प्रोजेक्ट को। जहाँ से आपके फोटो स्टार्ट हो रहे हैं वहाँ पर आपको आ जाना है। जूम कर लेंगे हाथ से और फर्स्ट वाले फोटो पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, बीच में यहाँ पर आपको क्लिक करना है। नीचे आपको पेस्ट स्टाइल के पास में जो एरो है इस पर आपको क्लिक करना है। सामने ऊपर के तीनों ऑप्शन को बंद करेंगे और पेस्ट पर क्लिक कर देंगे। फोटो की साइज अगर कम हो जाती है तो आपको थ्री लाइन पर क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया कर देना है। ओके, एक फोटो को छोड़ देंगे, दूसरे वाले फोटो पर वापस क्लिक करना है, बीच में यहाँ पर क्लिक करना है। अब आपको डायरेक्ट पेस्ट स्टाइल पे क्लिक कर देना है और फोटो की साइज अगर कम हो जाती है तो आप छोटी कर लीजिएगा, ठीक है। वापस आपको एक फोटो को छोड़ना है, अगले वाले फोटो पर जाना है, फोटो पर क्लिक करना है, बीच में क्लिक करके आपको पेस्ट स्टाइल कर देना है। फोटो की साइज कम हो चुकी है तो इस लाइन पर क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया कर लेते हैं। वापस एक फोटो को छोड़ना है, दूसरे फोटो पर क्लिक करना है, बीच में क्लिक करना है, पेस्ट स्टाइल करना है और फोटो की साइज बराबर है। वापस एक फोटो को छोड़ना, दूसरे फोटो पर क्लिक करना है, बीच में क्लिक करना है, पेस्ट स्टाइल करना है और इस तरीके से आपको मतलब लास्ट तक एक फोटो को छोड़ देना और दूसरे फोटो पर आपको इफेक्ट को पेस्ट स्टाइल कर देना। तो फोटो के अंदर जो इफेक्ट है वो आपकी लग जाएगी। आप ऊपर बाहर आ जाएंगे, पेस्ट कर देना है, ठीक है, एक फोटो को छोड़ के दूसरे फोटो पर। उसके बाद अब आप वापस आपको Shake Effect के प्रोजेक्ट को ओपन करना, लास्ट में जाना है और लास्ट में जो फोटो है इस पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करना है, बाहर आना है और ओपन करना है सॉन्ग बीट के प्रोजेक्ट को। जहाँ से फोटो स्टार्ट हो रहा है वहाँ पर आपको आ जाना है, नीचे स्क्रॉल करना है और जो हमने एक जो जो हमने फोटो छोड़ दिए थे एक एक फोटो, उन टोटल फोटो पर आपको इसी इफेक्ट को डालना है। तो ठीक है, आपको स्टेप बाय स्टेप उन सारे फोटो पर आपको इसी इफेक्ट को डालना है। और जिसका मतलब अभी जो हमने जिन जिन फोटो को छोड़ दिया था तो उन टोटल फोटो पर आपको इसी इफेक्ट को डाल देना है। डालने के बाद आपका स्टेटस वीडियो पूरा कंप्लीट एडिटिंग हो जाएगा। लास्ट जो हमने इफेक्ट ऐड की थी उसमें आपको क्या करना है, फोटो चेंज करना होगा लास्ट वाली में। इसमें तो आप यहाँ से बाहर आएंगे, नीचे प्लस पे क्लिक करना है, 9:16 का रेशियो लेंगे और क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। प्लस पे क्लिक करके मीडिया पे क्लिक करेंगे। जो भी फोटो आप वहां पर ऐड करना चाहते हैं आप उस फोटो को यहां पर ऐड करेंगे। थ्री लाइन पे क्लिक करके फिल कंप्रेशन एरिया करेंगे, साइड में टैप करेंगे, यानी कि उस फोटो की साइज 9:16 होनी चाहिए। ऊपर आपको सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, नीचे आपको करंट फ्रेम एज PNG पे क्लिक करके एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पर आपको सेव कर देना है। उसके बाद क्लोज करके बाहर आएंगे, ऊपर से क्लिक करके आगे आ जाएंगे। सॉन्ग बीट के प्रोजेक्ट को ओपन करके लास्ट में जाएंगे। लास्ट में जाने के बाद यहाँ पर आपको ये तीन जो लाइन है वो मिल जाएगी। तो जो सेकंड वाली लाइन है इमेज वाली, इस पर क्लिक करके कलर एंड फील पे क्लिक करना, स्टार पर क्लिक करना, ऊपर आपको फोल्डर पे क्लिक करके alight motion के फोल्डर में जाना है। जो फोटो हमने सेव किया वो हमारे मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक करके प्लस पे क्लिक कर देना है, फोटो चेंज हो जाएगा। नीचे वाले लेयर पे क्लिक करना, कलर एंड फील पे क्लिक करके स्टार पर क्लिक करना, उसी फोटो को लेंगे और प्लस पे क्लिक कर देंगे। फोटो यहाँ पर हमारा कंप्लीटली चेंज हो चुका है और हमारा स्टेटस वीडियो भी पूरा एडिटिंग हो चुका है। अब इसको एक्सपोर्ट करने के लिए आपको सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, वीडियो को सिलेक्ट करना है, एक्सपोर्ट पे।